नमस्कार, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. बुध, शुक्र और चंद्रमा तीनों ही रहेंगे आपके द्वितीय भाव में और यहाँ पर द्वितीय भाव का चंद्रमा आपके जीवन में ढेर सारी खुशियाँ लेकर आएंगे। ये तीन दिनों में एक, दो, तीन अप्रैल सुकून भरा दिन है, आपको खुश मिजाज बनाए रखेगा। और अगर आप आपका व्यापार कहीं विदेश से है, क्योंकि शुक्र और बुध एक साथ हैं, तो विदेश से अगर व्यापार है तो आपके लिए बहुत अच्छा समय है, बहुत धन लाभ होने दिख रही है। और बुध आपको बुद्धिमान भी बनाएगा और आप कुशलतापूर्वक सभी कार्य भी पूरे करेंगे, सारी स्थितियां भी अपने पक्ष में रखेंगे। आपको थोड़ी सी अपनी जीवन साथी की वजह से टेंशन हो सकता है, लेकिन शाम के समय हो सकता है दोस्तों के साथ कुछ खुशी भरे पल व्यतीत करें। और खाना वगैरह खाने के समय ध्यान दीजिएगा, कहीं ज़्यादा ना खा लें, वरना थोड़ी परेशानी बढ़ सकती है। वैसे एक अप्रैल को दोपहर तक लग्न में चंद्रमा रहेगा और ये किस्मत तो चमका ही रहा है। द्वितीय भाव का चंद्रमा भी बुध और शुक्र के साथ मिलकर आपके लिए बहुत सुंदर योग बना रहे हैं। परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा और हो सकता है आपके घर में कोई मांगलिक कार्य हो, शुभ कार्य हो। सामाजिक जीवन में भी आप अच्छा प्रदर्शन करेंगे, यानी आपका दबदबा रुतबा कायम रहेगा। आपके अपने मित्रों से मुलाकातें होंगी और आर्थिक रूप से भी आप मजबूत बने रहेंगे। जैसा हमने कहा, विदेश से या अगर व्यापार आप करते हैं तो धन लाभ मिलने के अच्छे समय हैं। और आपका बुध इस समय आपको मधुरभाषी बनाकर रखेगा, यानी मीठा बोलेंगे और आप सबके आकर्षण के केंद्र भी रहेंगे। क्योंकि द्वितीय भाव धन भाव है, इसलिए यहाँ पर धन लाभ होता रहेगा, रुका फंसा पैसा वापस आएगा और खुद माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर बरस रही है। माँ लक्ष्मी और नारायण दोनों मिलकर, बुध और शुक्र मिलकर लक्ष्मी नारायण योग बना रहे हैं। जीवन में ढेर सारा पैसा, सुख और यहाँ तक कि अगर आप फिल्म मीडिया ग्लैमर वाले फील्ड में हैं तो आपको बहुत यहाँ पे असीम संभावनाएं आपको प्राप्त होगी। हो सकता है आप सफलता के झंडे गाड़ें और खुश मिजाज रहिएगा। आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहेगा। विद्यार्थियों के लिए खास तौर पर बहुत अच्छा वक्त है। आप आगे की प्लानिंग कर सकते हैं, आपको आगे क्या करनी है, और आप इस समय धन का भी निवेश कर सकते हैं, घूमने जा सकते हैं। सुंदर से योग हैं। केसर हल्दी का तिलक जरूर लगाइएगा या फिर विष्णु सहस्त्र नाम का एक बार श्रवण ही कर लें। हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।